सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा स्थानांतरण के संबंध में प्रदेश के समस्त विभागों के लिए एक पत्र जारी किया, जिसमें बताया गया कि 15 जून से 30 जून 2023 के मध्य स्थानांतरण में जो प्रतिबंध हैं, इन्हें शिथिल किया जाता है, अर्थात इस अवधि में ट्रांसफ़र हो सकते हैं। अब शिक्षक साथियों के प्रश्न आ रहे थे कि सर शिक्षा विभाग या फिर जो आदिम जाति कल्याण विभाग है, इनमें कर्मचारियों के स्थानांतरण होंगे या नहीं होंगे, और यदि होंगे तो कब से होंगे। तो इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। जैसे पूर्व के वीडियो में भी हमने बताया कि समान प्रशासन विभाग का जो आदेश है वो प्रदेश के समस्त विभागों के लिए है, और इस आदेश में जो संदर्भ दिया गया है स्थानांतरण नीति जो कि 24 जून 2021 को जारी की गई थी, इस स्थानांतरण नीति के तहत ही इसमें समस्त बिंदु समाहित किए गए हैं और इसके अंतर्गत ही ट्रांसफर किए जाएँगे। तो जो स्थानांतरण नीति 2021 है, इसमें भी बताया गया कि जो विभाग हैं अपनी प्रशासनिक आवश्यकताओं के आधार पर ट्रांसफर कर सकते हैं। इसमें केवल तिथि निर्धारित कर दी गई कि 15 जून से 30 जून 2023 की अवधि में जो ट्रांसफर है कर्मचारियों के वो किए जा सकते हैं। अब प्रश्न आता है कि शिक्षा विभाग या फिर जो ट्राइबल विभाग है इनमें कर्मचारियों के ट्रांसफर होंगे या नहीं होंगे, चूंकि अवधि जो है 15 जून से इसमें बताया गया और यदि आज हम देखें तो 21 जून हो चुका है, अभी तक किसी भी प्रकार की कोई जानकारी नहीं आई है। तो इसमें बता दें कि विभाग जो है अपनी प्रशासनिक आवश्यकताओं के आधार पर कर्मचारियों के स्थानांतरण करते हैं। अब यदि समान रूप से हम देखें तो समान प्रशासन विभाग के द्वारा जब भी आदेश जारी होते हैं तो विभाग जो है शिक्षा विभाग या फिर आदिम जाति कल्याण विभाग अपने विभाग के लिए आदेश जारी करता है कि कर्मचारियों के स्थानांतरण कब से करना है और कैसे होना है। जैसे हम लास्ट ईयर भी देखें तो लास्ट ईयर शिक्षा विभाग की अपनी पॉलिसी जारी की गई थी जो कि 8 सितंबर 2022 को जारी की गई थी। अब इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु दिया गया था कि जो स्थानांतरण नीति जारी की गई है शिक्षा विभाग की 8 नौ 2022 को, वो आगामी वर्षों के लिए भी लागू रहेगी। जैसे आप देखेंगे तो इसका दो दशमलव एक बिंदु जो दिया गया है कि इस स्थानांतरण नीति के प्रभावी होने के उपरांत आगामी वर्षों में वर्ष विशेष के लिए पृथक स्थानांतरण नीति जारी नहीं की जाएगी। यद्यपि आवश्यक होने पर अधिसूचना के माध्यम से वर्तमान नीति में आवश्यक संशोधन परिवर्धन किया जा सकेगा। तो इसमें बताया गया कि स्थानांतरण नीति, इसमें सारे बिंदु दिए गए हैं जो शिक्षा विभाग की स्थानांतरण नीति जारी हुई थी 2022 को, इसमें सभी बिंदु दिए गए हैं कि स्थानांतरण किस प्रकार से होंगे, किन्हें प्राथमिकता मिलेगी और इसकी प्रक्रिया क्या है। तो इसमें जो प्रक्रिया है वो भी ऑनलाइन बताई गई थी कि एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से आवेदन होने हैं। तो कहने का तात्पर्य कि इसमें आगामी वर्षों में कोई स्थानांतरण नीति तो जारी नहीं होगी, लेकिन यदि विभाग में ट्रांसफर होते हैं तो इसकी सूचना विभाग के माध्यम से जरूर दी जाएगी कि कर्मचारियों के ट्रांसफर प्रारंभ हो चुके हैं और इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अब आवेदन और जो पूरी प्रोसेस है वो इस स्थानांतरण नीति में बताई गई है। चूंकि इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया कि आगामी वर्षों में भी यह जो स्थानांतरण नीति है वो लागू होगी, पृथक से कोई स्थानांतरण नीति जारी नहीं की जाएगी और यदि इसमें कोई संशोधन करना हो तो अधिसूचना के माध्यम से इसकी जानकारी दी जाएगी। अब यदि इसमें हम देखें तो ऑनलाइन आवेदन करने की सारी प्रोसेस बताई गई जो कि एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से करना है और वर्तमान में यदि हम देखें तो एजुकेशन पोर्टल पर कोई भी ऑप्शन ट्रांसफर से संबंधित नहीं दिए गए हैं। कहने का तात्पर्य है कि विभाग में ट्रांसफर होंगे तो इसकी सूचना विभाग के माध्यम से ही आपको दी जाएगी। शिक्षक साथी कंफ्यूज ना हो, क्योंकि सोशल मीडिया के माध्यम से काफ़ी सारी अफवाहें फैलाई जाती है कि फला डेट से ट्रांसफर प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, आप ऐसे आवेदन कर सकते हैं, ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें बताना चाहेंगे कि ऑफलाइन आवेदन संभवतः नहीं होगा। यदि इस स्थानांतरण नीति को हम माने तो ऑनलाइन आवेदन ही होंगे और ऑनलाइन आवेदन के माध्यम से ही आपका ट्रांसफर होगा और ट्रांसफर प्रारंभ होंगे तो इसकी जो सूचना है विभाग के माध्यम से आपको जरूर दी जाएगी। अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि सर जो अवधि है स्थानांतरण नीति में शिथिलता के संबंध में, इस अवधि में ट्रांसफर तो होंगे या नहीं होंगे वो अलग बात है, लेकिन पूरे वर्ष ट्रांसफर होते हैं। हम देखते हैं कि कुछ कर्मचारियों के जो ट्रांसफर है वो प्रतिबंध अवधि में भी हो जाते हैं, तो कैसे होते हैं? तो इसमें बताना चाहेंगे कि प्रतिबंध अवधि में भी ट्रांसफर होते हैं, लेकिन सीएम मॉनिट के अंतर्गत, सीएम समन्वय के अंतर्गत जो ट्रांसफर है वो किए जाते हैं, जिसमें मुख्यमंत्री महोदय को समस्त जानकारी होती है और इसके लिए कुछ शर्तें दी जाती है कि इन शर्तों के अधीन कर्मचारियों के ट्रांसफर हो रहे हैं, जो कि अन्य समय में आदेश जारी होते हैं वो सीएम मॉनिट, सीएम समन्वय के अंतर्गत ट्रांसफर किए जाते हैं। और इस संबंध में भी जानकारी इस जो आदेश है शिक्षा विभाग की जो स्थानांतरण नीति है इसमें बिंदु दिए गए हैं कि किस परिस्थिति में सीएम समन्वय के आधार पर ट्रांसफर किए जा सकते हैं। तो शिक्षक साथी बिल्कुल भी परेशान ना हो, यदि ट्रांसफर होंगे तो विभाग के माध्यम से इसकी सूचना आपको जरूर मिल जाएगी। और जो समय अवधि है, यदि ट्रांसफर हुए तो हो सकता है समय अवधि भी बढ़ा दी जाए, जो सामान्य प्रशासन विभाग ने अवधि दी गई है इससे अतिरिक्त भी ट्रांसफर हो सकते हैं। क्योंकि जैसे हम इस शिक्षा विभाग की स्थानांतरण नीति को देखें तो इसमें बताया गया है कि ट्रांसफर उस अवधि में किया जाएंगे जबकि अध्यापन की जो प्रक्रिया है वो बाधित ना हो, किसी प्रकार से कोई समस्या अध्यापन में ना आए। तो शिक्षा विभाग में जब भी ट्रांसफर होंगे इसकी सूचना आपको विभाग के माध्यम से ही प्राप्त होगी। ये थी शिक्षा एवं ट्राइबल विभाग में स्थानांतरण के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।